नमस्कार, राजस्थान Samvad में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ चेतना।
खबरें तो आप बहुत देखते होंगे, लेकिन खबरों को गहराई से जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।
विधानसभा चुनाव के हार के बाद में कुछ ऐसा ही लग रहा है जैसे वसुंधरा राजे की राजस्थान से छुट्टी हो गई है, क्योंकि न तो उन्हें पार्टी की मीटिंग में शामिल किया जा रहा है और न ही उन्हें कोई फैसले लेने दिए जा रहे हैं। इसका अंदाजा तो तभी लग गया था जब वसुंधरा राजे को BJP का राष्ट्रीय उपाध्यक्ष घोषित किया गया था। तब से ही वसुंधरा राजे के तीखे तेवर भी शुरू हो गए थे, लेकिन इन तेवरों का असर न तो प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI पर पड़ा और न ही अमित शाह पर, क्योंकि राजस्थान के लोकसभा चुनाव में उनकी कोई भी भागीदारी अब तक दिखाई नहीं दे रही है।
मिशी मीडिया सॉल्यूशंस लाया है सोशल मीडिया इंटरव्यू, जहां पर इंटरनेशनल लेवल न्यूज रूम या फिर आपकी अपनी ब्रांडिंग का न्यूज रूम में प्रोफेशनल एंकर द्वारा लिया जाएगा इंटरव्यू। ज़्यादा जानकारी के लिए संपर्क करें मिशी मीडिया सॉल्यूशंस। कॉल करें nine double zero one two double nine six seven two और विजिट करें W W W dot Mishi media solutions dot com.
हाल ही में विधानसभा की रामगढ़ सीट पर हुए चुनाव को ही देख लीजिए। पार्टी के तमाम दिग्गजों ने रामगढ़ में जमावड़ा लगाया, लेकिन रामगढ़ चुनाव में वसुंधरा राजे तो दूर, उनकी परछाई तक नजर नहीं आई। ऐसा इसलिए क्योंकि अमित शाह राजस्थान की पॉलिटिक्स से वसुंधरा राजे को बिल्कुल दूर रखना चाहते हैं और इसी का नतीजा है न तो उन्हें कोई फैसले लेने का अधिकार है और न ही पार्टी में उनकी कोई अहम भूमिका रह गई है। हाँ, इतना जरूर है कि पार्टी की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष जरूर बनी हुई हैं, लेकिन इसमें भी अमित शाह की राजनीति किसी से छुपी नहीं है, क्योंकि शाह ने राष्ट्रीय उपाध्यक्ष इसलिए बनाया है ताकि उनकी राजस्थान से छुट्टी हो जाए। ये पहला मौका नहीं है जब शाह और वसुंधरा राजे की लड़ाई सबके सामने आई हो। प्रदेश अध्यक्ष के चुनाव में भी कुछ ऐसा ही देखा गया था, जिसका परिणाम ये रहा कि साठ दिन के बाद में BJP ने ऐसा प्रदेश अध्यक्ष बनाया जो खुद ही फैसले ले नहीं सकता। वसुंधरा राजे का राजनीतिक Career खत्म करने की प्लानिंग अभी से नहीं बल्कि विधानसभा चुनाव से पहले ही शुरू हो चुकी थी। विधानसभा चुनाव में टिकट वितरण को लेकर भी हमेशा वसुंधरा राजे और शाह में नोकझोंक हुआ करती थी, जिसका परिणाम ये रहा कि वसुंधरा राजे चुनाव हार गई और अब राजस्थान की राजनीति से भी उनका पत्ता साफ हो गया है।
आपके व्यूज हमारे लिए बेहद इंपॉर्टेंट हैं और हम आपके लिए लाए हैं एक ऐसा मौका जिसमें आप हमसे और करीब से जुड़ पाएंगे। जी हाँ, हम लाए हैं एक ऐसा कॉन्टेस्ट जिसमें हम आपसे एक प्रश्न पूछेंगे और उस प्रश्न का जवाब आपको हमें सेल्फी वीडियो बनाकर भेजना होगा। जी हाँ, हम आपको बताते हैं कि आप सेल्फी वीडियो किस तरह से बनाएंगे। अपने फ़ोन से कैमरा ऑन करके हॉरिजेंटल इसको रखेंगे और इस तरह से अपना जवाब, आपके विचार और जवाब कोई भी हो उसे रिकॉर्ड करके हमें भेज देंगे। याद रखिए, मोबाइल की सिचुएशन वर्टिकली ना होके हॉरिजेंटल होनी चाहिए।
और जिसका जवाब सबसे अच्छा होगा उसे हम देंगे हमारे चैनल पर चलाने का मौका। जी हाँ, और आज का प्रश्न है, आप अपने देश के अगले प्रधानमंत्री के रूप में किसका चेहरा देखते हैं, राहुल गांधी या फिर नरेंद्र MODI? आपका जो भी जवाब हो उससे हमें फटाफट से सेल्फी वीडियो बनाकर भेजें।